दोस्तों, आपका स्वागत है Indian Industrial Tutorial में। दोस्तों, हम फिर से हाजिर हो गए बहुत सारे वॉकिंग इंटरव्यू, बहुत सारे रिक्रूटमेंट लेके। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा Bharat Dynamics Ltd में वैकेंसी है, वॉकिंग इंटरव्यू मैं बोलूँ तो। यहाँ पर project engineer, project officer, project diploma assistant, project trade assistant on जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के लिए वैकेंसी है। लोकेशन आपको बता दी गई है, ठीक है। तो यहाँ पर जो वैकेंसी है, जैसे मैं बात करूँ प्रोजेक्ट इंजीनियर, प्रोजेक्ट ऑफिसर के लिए, तो वहाँ पे जो वैकेंसीज हैं वो मैकेनिकल इंजीनियर के लिए तीन वैकेंसी है, प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए फोर वैकेंसी है, प्रोजेक्ट इंजीनियर कंप्यूटर साइंस के लिए दो वैकेंसी है, प्रोजेक्ट इंजीनियर एरोनॉटिकल के लिए एक वैकेंसी है। सबके जॉब कोड दिए गए, पोस्ट कोड दिए गए। यहाँ पर दोस्तों qualification first class sixty percent in B B tech B S C in engineering four year है, integrated M E M tech course और इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन चलेगा। रिलेटिव ब्रांचेस ए आई सी टी से अप्रूव होना चाहिए, यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट। यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट चलें तो प्रोजेक्ट ऑफिसर एच आर के लिए वैकेंसी है। इसमें लाके टोटल वैकेंसी की बात करूँ तो ग्यारह वैकेंसी, जहाँ पर दोस्तों first class sixty percent and M B A, M S W और P G diploma two year course और equivalent qualification in H R management. तो यहाँ पे ए सी टी अप्रूव होना चाहिए। ये दोस्तों जो होने वाला है वो दोस्तों चार तीन दो हज़ार तेईस को साढ़े आठ बजे लोकेशन आपको बता दी गई है, जिस ये जो है इंटरव्यू होने वाला है, कर्नाटका में होने वाला है। साढ़े आठ बजे से पहले पहले आपको उधर जाना रहेगा। नेक्स्ट बात करें तो यहाँ पे प्रोजेक्ट डिप्लोमा और ट्रेड असिस्टेंट के लिए जो वैकेंसीज हैं, वहाँ पे प्रोजेक्ट डिप्लोमा असिस्टेंट मैकेनिकल के लिए एक वैकेंसी है, जहाँ पर दोस्तों three year diploma equivalent qualification चलेगा, मैकेनिकल इंजीनियरिंग से होना चाहिए, स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट से होना चाहिए। Next project diploma assistant electronics के लिए तीन वैकेंसी हैं, तो टोटल मिला के जो चार वैकेंसी हो गई। जहाँ पर दोस्तों three year diploma equivalent qualification electronics and communication और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग चलेगा, स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट से होना चाहिए। दोस्तों नेक्स्ट बात करें तो प्रोजेक्ट ट्रेड असिस्टेंट फिटर के लिए वैकेंसी है दस, जहाँ पर I T fitter with N A C और इक्विवेलेंट चलेगा। यहाँ पर स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट से होना चाहिए। Project trader assistant electronics mechanical, जहाँ पर आठ पोजीशन है, टोटल मिला के अठारह पोजीशन है, आ, मतलब प्रोजेक्ट ट्रेड असिस्टेंट और, और जो इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए आईटी यहाँ पर मांगा गया दोस्तों IT electronics mechanical, radio mechanic, यहाँ पर दोस्तों with N A C equivalent qualification चलेगा। ये दोस्तों पाँच तीन दो हज़ार बाईस साढ़े आठ बजे होगा, लोकेशन सेम है। टोटल वैकेंसी के लिए बात करूँ ट्वेंटी टू वैकेंसीज के लिए है।
बाकी के रिजर्वेशंस क्या क्या हैं वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे जो है बता दी गई है, ठीक है। यहाँ पर कुछ चीज़ें बताई गई, जैसे project engineer, project officer, project diploma assistant, project trade assistant के लिए वन ईयर का जो है एक्सपीरियंस मांगा गया है, जैसा कि आप सामने पढ़ सकते हो, ठीक है। अगर आपने अप्रेंटिस कर रखा है तो वन ईयर का वो एज ए एक्सपीरियंस काउंट किया जाएगा। यहाँ पे वो चीज़ें बता दी गई हैं आपको, तो उसे अच्छे से आपको पढ़ना रहेगा। और भी कई चीज़ें हैं। एज क्राइटेरिया की बात कर रहे हैं तो एज क्राइटेरिया जो है दोस्तों unreserved E W S category के लिए अट्ठाईस ईयर जो दोस्तों डेट ऑफ वॉकिंग इंटरव्यू के हिसाब से जो है काउंट किया जाएगा, जिस दिन डेट वॉकिंग इंटरव्यू का उसके हिसाब से। यहाँ पर दोस्तों एससी के लिए पाँच साल, एसटी के लिए पाँच साल, ओबीसी के लिए तीन साल का छूट दिया गया है project diploma assistant, project trade assistant के लिए, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट रिजर्वेशन के बारे में बताया गया, जैसे आप खुद पढ़ सकते हो। और यहाँ पे इस तरीके से सारी चीज़ें बताई गई हैं कि आपका जो है सैलरी स्ट्रक्चर कैसे कैसे रहेगा, फर्स्ट ईयर कितना मिलेगा, जैसे प्रोजेक्ट इंजीनियर ऑफिसर के लिए फर्स्ट ईयर तीस हज़ार, सेकंड ईयर तैंतीस हज़ार, third year thirty six thousand, fourth year thirty nine thousand. ऐसे प्रोजेक्ट असिस्टेंट डिप्लोमा के लिए पच्चीस फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर छब्बीस पाँच सौ, थर्ड ईयर अट्ठाईस हज़ार, फोर्थ ईयर ट्वेंटी नाइन पाँच सौ रुपये। नेक्स्ट है प्रोजेक्ट असिस्टेंट ट्रेड, जहाँ पर तो फर्स्ट ईयर तेईस हज़ार, सेकंड ईयर चौबीस पाँच सौ, थर्ड ईयर छब्बीस हज़ार और फोर्थ ईयर सत्ताईस पाँच सौ रुपये जैसा यहाँ पर रखा गया है, ठीक है। बाकी कुछ और भी सुविधाएं जो आपको यहाँ पे बता दी गई हैं। सिलेक्शन का तरीका क्या रहेगा, तो सिलेक्शन का तरीका वॉकिंग इंटरव्यू रहेगा, उस बेस पे आपको जो है यहाँ पे सेलेक्ट किया जाएगा। एप्लीकेशन आप कब भर सकते हो तो यहाँ पे बता दिया गया है कि इसकी officially website W W W dot B D L dash India dot in के करियर ऑप्शन में जाके आप एप्लीकेशन को फिल करना रहेगा और वॉकिंग इंटरव्यू के समय पे आपको जाना रहेगा। तो एप्लीकेशन के साथ साथ जो जो डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं वो आपको साथ में ले जाने रहेंगे, ठीक है, जो जो यहाँ पर बता दिया गया है, ठीक है। सिलेक्शन यहाँ पर देखो बताया गया है कि आपके इसमें एक चीज़, कुछ चीज़ें और भी रहेंगी, जैसे एवरेज मार्क्स, परसेंटेज स्कोर, ये सारी चीज़ें जो है इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं, जिसका सेवेंटी फाइव परसेंट, बाकी का पोस्ट क्वालिफिकेशन मार्क्स जैसे first year, second year six marks और थर्ड ईयर इस तरीके से टेन मार्क्स, इस तरीके से इंटरव्यू के पंद्रह, केवल इंटरव्यू पे जो है फिफ्टीन मार्क्स हैं। इस तरीके से टोटल हंड्रेड मार्क्स आपके जो है काउंट होंगे, ठीक है।
नेक्स्ट आगे चलें यहाँ पे तो नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे चलें तो टर्म्स कंडीशंस जो है वॉकिंग इंटरव्यू के लिए बताई गई हैं कि आपका किस तरीके से रहेगा सारा चीज़ें जो आपको पढ़ लेना है, ठीक है। तो दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन की ओर। नेक्स्ट बात करें दोस्तों तो यहाँ पे वैकेंसी है जो दोस्तों एक वॉकिंग इंटरव्यू जो तीन चार पाँच March दो हज़ार तेईस दस से चार बजे तक होने वाला है। लोकेशन आपको दी गई है एमपी भोपाल में होने वाला है इंटरव्यू। यहाँ पर टर्म्स कंडीशंस बता दिए गए हैं कि ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस है, कॉन्ट्रैक्ट इंजीनियर जो सिविल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के लिए, ठीक है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे पहले से बता दी गई हैं। यहाँ पे तो बात करें इंजीनियर जो सिविल इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल, तो यहाँ पे जो नंबर ऑफ पोजीशन है थ्री सेवन ज़ीरो है, जहाँ पर degree in civil electrical mechanical जो अच्छे इंस्टीट्यूट से मांगा गया या three year diploma in civil electrical mechanical है तो भी चलेगा। यहाँ पर फील्ड एक्सपीरियंस वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो बता दिया गया फील्ड, और ये ग्रेजुएशन के लिए, और डिप्लोमा होल्डर्स के लिए थ्री ईयर एक्सपीरियंस चाहिए। यहाँ पर पेमेंट भी बता दिया गया है, ठीक है, तो आप पढ़ सकते हैं। और एज लिमिट एक ग्यारह दो हज़ार बाईस के हिसाब से काउंट किया जाएगा, ठीक है, तीस ईयर एज लिमिट रखा गया। नेक्स्ट है इंजीनियर, और यहाँ पर पोस्ट बता दिया गया, ये सारी चीज़ें आपको बता दी गई। लेकिन जो यहाँ पे वैकेंसी है वहाँ पर क्वालिफिकेशन सेम है, लेकिन एक्सपीरियंस जो अलग अलग है कि बी बी टेक के लिए पाँच साल और डिप्लोमा के लिए आठ साल का एक्सपीरियंस चाहिए। पेमेंट भी अलग है, आप देख सकते हो तीस हज़ार और पैंतीस हज़ार, thirty five year age limit बताया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो अगर आप किसी गवर्नमेंट में काम कर रहे हो तो एन ओ सी चाहिए, ये सारी चीज़ें यहाँ पर ऑलरेडी आपको पता ही होगा, वो चीज़ें क्राइटेरिया जो गवर्नमेंट का रहता है वो सारी चीज़ें यहाँ पर चाहिए होगी। अच्छा, वहाँ पे आप जाते हो तो आप अपना एप्लीकेशन फिल करके और इधर वॉकिंग इंटरव्यू के समय पे आपको इधर जाना रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया गया जिस पर आप कॉन्टैक्ट करके अच्छे से जा सकते हैं। क्या क्या डॉक्यूमेंट साथ में लेके जाना वो चीज़ भी यहाँ पे बता दी गई है, ठीक है। तो वो सारे सी वी है, डॉक्यूमेंट्स का photo copy, date of birth, qualification, experience, ये सारी चीज़ें जो नॉर्मल चीज़ें होती हैं उसके दो दो सेट बना के लेके जाओ। पिछले वाले नोटिफिकेशन के लिए दो सेट बना के लेके जाओ जिससे दिक्कत ना हो। नेक्स्ट बात करें दोस्तों तो एस आर प्रोजेक्ट में वैकेंसीज हैं। यहाँ पे आप देखोगे कमीशनिंग हेड, डिप्टी इंचार्ज जो operation instrumentation utility, unit incharge operation, commissioning shift incharge, shift engineer जो ऑपरेशन टेक्नोलॉजी मैकेनिकल यूटिलिटी के लिए वैकेंसी है। यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो। मेल आईडी दी गई H R at the rate E double S A R C O N S T R U C T I O N S dot co dot in. यहाँ पर एक चीज़ ये है कि आपको सब्जेक्ट में आपको मेंशन करना रहेगा कि आप किसके लिए अप्लाई कर रहे हो, हाइड्रोकार्बन मतलब आपको जैसे deputy in charge for hydrocarbon project, इस तरीके से आपको जो मेंशन करना रहेगा। या आप शिफ्ट इंचार्ज के लिए कर रहे हो तो commissioning shift in charge for hydrocarbon project, ऐसा करके आपको सब्जेक्ट में मेंशन करना है। तभी आपका जो है क्या है कि ये फिल्ट्रेशन मारते हैं तो इजीली आपका सीवी जो है मिल जाता है, दिक्कत नहीं आती।